देखिए साहब, इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे यूपी पॉलिटेक्निक entrance एग्जामिनेशन 2020 के स्टूडेंट्स के लिए physics में एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, electricity के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर वैद्युत घटनाओं का परमाणवीय मॉडल के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पिछले पार्ट में यानी कि पार्ट वन में हमने एक से लेके पाँच तक के क्वेश्चन को डिस्कस किया था, तो यहाँ से हम छः नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे और छः से दस क्वेश्चन तक सॉल्व करेंगे। ठीक है, इस पूरे चैप्टर के पंद्रह से बीस क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे जो कि आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं और इसी टाइप के क्वेश्चन आपके entrance एग्जामिनेशन में आते हैं। तो इससे पहले हम इस वीडियो को शुरू करें, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Pandey ji Technical, मैं हूं आपका दोस्त रोशन पांडे। आइए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखिए साहब, यहाँ से हम सबसे पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं जो कि कुछ इस तरीके से है कि यूरेनियम परमाणु, और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बानवे यूरेनियम 235 में न्यूट्रॉनों की संख्या होगी। ठीक है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले इसके बेसिक कंसेप्ट को हम समझ लेते हैं। ये जो है वो यूरेनियम है, ठीक है, यानी कि ये बानवे डिनोट करता है उसका परमाणु क्रमांक। परमाणु क्रमांक क्रमांक बराबर होता है प्रोटॉनों की संख्या। ठीक है, तो परमाणु क्रमांक और प्रोटॉनों की संख्या हमारी कितनी हो जाएगी, बानवे। ठीक है, उसके बाद से 235 जो है वो उसका परमाणु भार डिनोट करता है। तो एटॉमिक वेट यानी कि परमाणु भार जो है वो 235 होता है। ठीक है, अब आप एक फॉर्मूला जानते हैं कि परमाणु भार, ठीक है, परमाणु भार जो होता है वो आपका क्या होता है, परमाणु भार बराबर प्रोटॉनों की संख्या प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या। ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे कि परमाणु भार बराबर प्रोटॉनों की संख्या प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या, या फिर आप कह सकते हैं प्रोटॉनों की संख्या को क्या कह सकते हैं, परमाणु क्रमांक। तो इसको रिप्लेस करके हम ये भी लिख सकते हैं कि परमाणु भार बराबर परमाणु क्रमांक प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या। ठीक है, तो हमको चूंकि निकालनी है न्यूट्रॉनों की संख्या, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि परमाणु भार, ठीक है, परमाणु भार बराबर क्या होता है आपका परमाणु क्रमांक, यानी यहाँ पे हमने शॉर्ट शॉर्ट लिख दे रहे हैं, प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या। तो एक ट्रिक बन गया आपके लिए कि पभ बराबर पक प्लस नस। ये आप अगर फॉर्मूला याद रहेगा आपको तो आप बहुत आसानी से न्यूट्रॉनों की संख्या ज्ञात कर सकते हैं किसी भी तत्व का। ठीक है, जिसमें आपको अगर परमाणु क्रमांक और परमाणु भार पता हो तो। तो आइए इसका ज्ञात करते हैं। परमाणु भार हमको इसका पता है यूरेनियम का कितना होता है, 235। तो हमने लिख दिया 235 बराबर इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, और परमाणु क्रमांक हमको इसका पता है बानवे, तो हमने यहाँ पे लिख दिया बानवे। ठीक है, तो परमाणु भार बराबर 235 लिख दिया और परमाणु क्रमांक बराबर बानवे लिख दिया, प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या यानी कि नस, हम जो है वो इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं। तो केवल अगर हम न्यूट्रॉनों की संख्या निकालें तो ये बानवे जो है वो इधर आएगा तो माइनस में चला आएगा, यानी कि 235 माइनस बानवे, ये लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो 235 में से बानवे जाएगा तो कितना हो जाएगा, 235 माइनस बानवे इक्वल्स टू आपका हो जाएगा 143, ठीक है, यानी कि 143। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बस आपको ये ध्यान रखना होगा, ये शॉर्ट ट्रिक, पभ बराबर पक प्लस नस, ठीक है, या फिर आप ये ध्यान रखिएगा कि परमाणु क्रमांक जो है उसको हम प्रोटॉनों की संख्या भी कहते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा परमाणु भार बराबर परमाणु क्रमांक प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या। तो न्यूट्रॉनों की संख्या हमको ज्ञात करनी है तो परमाणु भार माइनस परमाणु क्रमांक, परमाणु भार चूंकि हमारा 235 था और परमाणु क्रमांक हमारा बानवे था, तो बान 235 में से बानवे जाएगा हमारा एक सौ तिरालीस आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम ऑप्शन नंबर डी को जो है वो टिक करेंगे क्योंकि option number D is correct answer. ये देखिए आपके एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, सो इस टाइप के क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ध्यान देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि एक वस्तु में सामान्य अवस्था से 14 इलेक्ट्रॉन अधिक हैं। देखिए ये क्वेश्चन को बड़ा देख के आप कंफ्यूज ना होइए, बहुत ही ईजी तरीके से आपको समझाएंगे और ये चैनल पे आपको इसी तरीके से विथ कंसेप्ट आपको सारी चीज़ें बताई जाएंगी, ठीक है। आपको मैथमेटिक्स से लेके physics, केमिस्ट्री सभी चीज़ की क्लासेस आपको कराई जाएगी। सो आपको ये ज़रूरी है कि आप इस चैनल के सदस्य बनिए, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल का आइकन क्लिक कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन ये कह रहा था कि एक वस्तु में सामान्य अवस्था से 14 इलेक्ट्रॉन अधिक है, ठीक है। तो कोई भी वस्तु में अगर सामान्य अवस्था से 14 इलेक्ट्रॉन अधिक होगा तो वो वस्तु कैसा होगा, नेगेटिव होगा, उस पर आवेश नेगेटिव होगा। एक दूसरी वस्तु में सामान्य अवस्था से 10 इलेक्ट्रॉन कम है, यानी कि वो वस्तु कैसा होगा, पॉजिटिव होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉनों की संख्या कम है, ठीक है। तो इनको अगर हम संपर्क में लाएं तो संयुक्त वस्तु किस प्रकार के आवेश से आवेशित होगी, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। एक चीज़ आप समझिए कि एक वस्तु है जिसमें 14 इलेक्ट्रॉन सामान्य अवस्था से अधिक है और दूसरी वस्तु है जिसमें सामान्य अवस्था से 10 इलेक्ट्रॉन कम है। तो जब इसको संयुक्त करेंगे तो 10 इलेक्ट्रॉन, जो 14 इलेक्ट्रॉन अधिक है वो 10 इलेक्ट्रॉन की जगह पे फिल हो जाएगा, यानी कि 10 इलेक्ट्रॉन अगर 14 इलेक्ट्रॉन में से 10 इलेक्ट्रॉन इसको, इसकी कमी को पूरा कर दें, जो 10 इलेक्ट्रॉन कम है, तो हमारे पास इस 14 में से 10 जो है वो कहाँ चला गया, इस पूरे जो है संयुक्त वस्तु को उदासीन करने के लिए। तो बचा कितना हमारे पास, 4 इलेक्ट्रॉन बचा, ठीक है। तो हमारे पास कितना इलेक्ट्रॉन बच जाएगा, 4 इलेक्ट्रॉन। किस प्रकार के आवेश से आवेशित होगा, तो चूंकि 4 इलेक्ट्रॉन हमारे पास बचा है और इलेक्ट्रॉन पे चूंकि निगेटिव चार्ज होता है तो हमारा आवेश भी जो है वो निगेटिव होगा, यानी कि ऋण आवेशित होगा। ठीक है, तो हम इस क्वेश्चन में यही कहेंगे कि दोनों वस्तुओं को संयुक्त करने पर हमारा जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो जाएगी वो चौदह माइनस दस हो जाएगी, यानी कि चार, और चार इलेक्ट्रॉन सामान्य अवस्था से अधिक होंगे, अतः वस्तु संयुक्त रूप से ऋण आवेशित होगी। ठीक है, क्योंकि ये चौदह इलेक्ट्रॉन अधिक है और ये दस इलेक्ट्रॉन कम है, तो चौदह इलेक्ट्रॉन इस दस इलेक्ट्रॉन की कमी को पूरा कर देंगे तो चार इलेक्ट्रॉन बचेंगे जो कि अधिक हैं। तो किसी भी वस्तु पर अगर चार इलेक्ट्रॉन अधिक हैं तो इसका मतलब क्या है, वो वस्तु क्या है, निगेटिव चार्ज है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर निगेटिव आवेश होता है, निगेटिव चार्ज होता है। तो आइए देखते हैं कितने प्रकार के आपके जो है ऑप्शन दिए गए हैं। धनावेश, ऋणावेश, एक पर धनावेश तथा दूसरी पर ऋणावेश, दोनों पर कोई आवेश नहीं रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपने जैसा कि सॉल्व किया तो आपका आंसर आया क्या, ऋण आवेश, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन को आप बहुत आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है वो कुछ न्यूमेरिकल टाइप का है। और देखिए साहब, पिछली बार आपके entrance एग्जामिनेशन में बहुत सारे क्वेश्चन न्यूमेरिकल से आए थे, तो इसलिए हम जो है वो इसमें थ्योरी पार्ट और न्यूमेरिकल दोनों चीज़ें आपको कवर कर रहे हैं ताकि सारी चीज़ें आपको समझ में आ पाएँ। ठीक है, तो ये क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि चार कुलाम तथा दो कुलाम के दो धन आवेश परस्पर तीन मीटर की दूरी पर रखे गए हैं। यदि नियतांक ए का मान जो है वो नौ गुणे दस पे पावर नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति की कुलाम का स्क्वायर हो तो दोनों आवेश के मध्य लगने वाला बल न्यूटन में होगा। ठीक है, इस क्वेश्चन को समझने के लिए सबसे पहले आप ये जान जाइए कि दो आवेश दिए गए हैं, एक चार कुलाम का और एक दो कुलाम का आवेश। सबसे पहले ये कंसेप्ट ध्यान में रखना चाहिए कि आवेश का मात्रक जो होता है वो कुलाम होता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। और आई बराबर फॉर्मूला होता है क्यू बाई टी। ठीक है, तो आई बराबर हमारा क्या होता है, क्यू बाई टी। तो आवेश अगर निकालेंगे तो क्यू बराबर हमारा क्या हो जाएगा, आई इंटू टी। तो ये जो है वो सामान्य फॉर्मूला होता है आवेश का, जो कि आप ध्यान में रखेंगे। ठीक है, उसके बाद आते हैं इस क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन हमारा यही कह रहा था कि चार कुलाम और दो कुलाम आवेश जो है वो धन आवेश है, जिनके बीच की दूरी जो है वो हमारी तीन मीटर है। तो अगर ये नियतांक ए बराबर नौ गुणे दस पे पावर नौ दिया गया है तो दोनों आवेशों के मध्य लगने वाला बल आप ज्ञात कीजिए। तो आप जानते हैं कि दो आवेशों के मध्य अगर हम बल निकालें तो वो कुलाम बल से निकालते हैं, एफ बराबर one upon four pi epsilon zero, जिसे हम यहाँ पे ए से डिनोट करेंगे क्योंकि हमको शॉर्ट तरीके से सॉल्व करना है। तो A into Q one Q two upon R square हो जाता है। ठीक है, क्यू वन की वैल्यू मान लीजिए आपकी चार कुलाम है, क्यू टू की वैल्यू दो है, ठीक है, दो कुलाम, और इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी आर बराबर हमारा तीन मीटर है। तो आप बहुत आसानी से इस फॉर्मूले में सभी वैल्यूज़ को पुट करके आसानी से आंसर निकाल सकते हैं। आइए देखते हैं कि किस तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे।
तो यहाँ पे हमारा चूंकि बल निकालना है तो F बराबर हम लिख देंगे, F बराबर A का मान लिख देंगे नौ गुणे दस पे पावर नौ, ठीक है, into Q one into Q two है, तो इसको डायरेक्ट कर लेते हैं, चार दूनी के आठ हो जाएगा, ठीक है, अपॉन में आर स्क्वायर होता है, तो तीन का स्क्वायर हमारा कितना हो जाएगा नौ, नौ से हमारा नौ कट जाएगा तो बचेगा कितना हमारा, केवल ये बचेगा आठ गुणे दस पे पावर नौ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं आंसर हमारा दिया है आठ गुणे दस पे पावर नौ, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा आंसर आ जाएगा। अब कोई पूछे कि इसका मात्रक क्या होगा, तो बल का मात्रक क्या होता है, सिंपल तरीके से न्यूटन होता है, आप बहुत आसानी से जानते हैं, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा आंसर हो जाएगा। कौन से फॉर्मूले से लगा, एफ बराबर K into Q one Q two upon R square. इसे कुलाम बल का, कुलाम बल भी कहते हैं, यानी कि कुलाम का नियम भी कहते हैं, जो कि दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच की, अगर दो स्थिर बिंदु आवेश Q1 और Q2 हो और उनके बीच की दूरी R हो, तो उनके बीच लगने वाला आकर्षण बल जो होता है वो F बराबर, F बराबर K into Q one Q two upon R square, जहाँ K एक नियतांक है जिसका मान हमारा होता है नौ गुणे दस पे पावर नौ, ठीक है, और मात्रक होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कुलाम का स्क्वायर। तो ये चीज़ आपको बस ध्यान रखना है, ऐसे आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम ध्यान देते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन ये कह रहा है कि दो आवेशों के बीच की दूरी तीन गुनी कर देने पर उनके बीच लगने वाला बल होगा, ठीक है। तो बहुत सिंपल सा है, इसे भी आप जो है वो कुलाम बल के नियम से ज्ञात कर सकते हैं, कुलाम बल, कुलाम के नियम से ज्ञात कर सकते हैं। क्या कह रहा है कि दो आवेशों के बीच की दूरी जो है वो तीन गुनी कर दें, ठीक है। अब इसमें आवेश की वैल्यू नहीं दी गई है तो Q one into Q two ही रख देंगे, ठीक है। तो अगर हम इनके बीच की दूरी को तीन गुनी कर दें, यानी कि r equals to three into R कर दें, आर के जगह पे थ्री are रख दें, तो उनके बीच लगने वाला बल हमारा कितना हो जाएगा, ये हमको ज्ञात करना है। तो दो आवेश, अगर मान लीजिए यहाँ पे दो आवेश है, इनके बीच ये एक Q1 आवेश है, ये है Q2 आवेश, इनके बीच की दूरी r है, तो इसके लिए सिंपल सा फॉर्मूला होता है F बराबर K into Q one Q two upon R square. ये सिंपल के लिए होता है, ठीक है। लेकिन अब कह रहा है कि इनके बीच की दूरी तीन गुनी कर दी जाए, यानी कि आर बराबर थ्री are, तो इस फॉर्मूले में आर बराबर थ्री are हम रख देते हैं, ठीक है, और फिर देखते हैं कि क्या होता है। तो हम आर की जगह पे थ्री are रख देते हैं, तो थ्री are का होल स्क्वायर, ठीक है। तो थ्री are का होल स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, नाइन आर स्क्वायर. और यहाँ पे हमारा क्या होता है, ये चूंकि आर स्क्वायर होता है तो ये Q one Q two upon R square को हमने क्या लिखा था, एफ लिखा था।
क्योंकि F बराबर हमारा होता है K into Q one Q two upon R square, तो इसको F बराबर K into Q one Q two upon R square को हम लिख सकते हैं F, ठीक है, और ये वन अपॉन थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा। तो आपको एकदम अच्छे तरीके से एक बार यहाँ पे समझा देते हैं ताकि कोई भी दिक्कत ना आए। देखिए, कोई भी अगर दो आवेश होता है, उनके बीच की दूरी आर होती है, तो उनके लिए कूलाम बल होता है F बराबर K into Q one Q two upon R square, ठीक है, ये सिंपल के लिए होता है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में हमारा ये कह रहा है कि आर का मान जो है उनके बीच की दूरी तीन गुनी कर दी जाए, यानी कि R equals to three R, तो बल कितना हो जाएगा। तो इस स्थिति में हम बल कैसे निकालेंगे, F equals to K into Q one Q two upon three R का होल स्क्वायर, यानी कि नाइन आर स्क्वायर. अब नाइन को भूल जाइए, तो ये क्या है, ये हमारा सिंपली एफ है, ठीक है, क्योंकि एफ बराबर हमने लिखा था के बराबर K into Q one Q two upon R square, तो वन अपॉन नाइन ऐसे ही छोड़ देंगे और इस पूरे के जगह पे हम लिख सकते हैं एफ, ठीक है, तो हम लिख देंगे एफ, यहाँ पे एफ लिख देंगे, तो यहाँ पे हम लिख देंगे वन अपॉन नाइन, ये चूंकि पहले से था, और इंटू एफ, तो ये कितनी गुनी हो गई, ये एक बटा नौ गुनी हो गई, तो पहले से एक बटा नौ गुनी हो जाएगी, यानी कि क्वेश्चन नंबर नौ में ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। बस आर की जगह पे आप थ्री are रख के स्क्वायर कर देंगे, ठीक है, तो हमारा एक बटा नौ आर स्क्वायर हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा क्यू वन क्यू टू और यहाँ पे हो जाएगा के, ठीक है, तो एक बटा नौ गुनी हो जाएगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, विथ कंसेप्ट हमने बताया और पूरी तरीके से कोशिश की कि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझा पाएँ। अगर आपको अभी भी डाउट है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट आपका रिप्लाई कर देंगे या फिर हम आपको अच्छे तरीके से बता देंगे, ठीक है, कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है, बहुत आसानी से आप सीख सकते हैं। ये क्वेश्चन दो बार आपकी एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है, सो ये बात ध्यान रखेंगे। ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है ये भी आपका एग्जामिनेशन में कई बार पूछा जा चुका है, जैसा कि आप ऊपर देख पा रहे होंगे। ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि दो कण जिन पर Q1 तथा Q2 आवेश है, कुछ निश्चित दूरी पर रहते हुए F बल लगाते हैं, ठीक है। यदि दोनों कणों के बीच की दूरी आधी कर दी जाए और प्रत्येक कण पर आवेश तीन गुना कर दिया जाए तो कणों के बीच बल होगा, ठीक है। ये थोड़ा सा माइंडेड क्वेश्चन है, इसके लिए थोड़ा सा आपको समय देना होगा और आपको अच्छे से कंसेप्ट को समझना होगा, ठीक है। हम पूरी तरीके से कोशिश करेंगे कि सारी चीज़ों को आपको समझा दिया जाए। यहाँ पे सबसे पहले इस साइड आप जो है वो फोकस कीजिए, ठीक है। तो इस साइड आप फोकस करेंगे तो सबसे पहले जो जो चीज़ दिया है वो चीज़ हम उतार लेते हैं, ठीक है। तो हमारा ये कह रहा है सबसे पहला कंडीशन कि यदि कणों के बीच की दूरी, देखिए दो आवेश दिया है Q1 और Q2, ठीक है, और उनके बीच की दूरी जो है कोई निश्चित दूरी है जिसे हम आर मान लेते हैं, ठीक है।
और इन दूरी पर रहते हुए एफ बल लगता है, तो इन कणों के बीच की दूरी को अगर आधी कर दी जाए, यानी कि अगर हम दूरी को आधी कर दें, यानी कि आर बाई टू कर दें, पहले हमने आर माना है और अब अगर हम आधी कर दें, कंडीशन चूंकि ये कह रहा है, और प्रत्येक कण का आवेश तीन गुना कर दें, यानी कि क्यू वन बराबर थ्री क्यू वन, ठीक है, और क्यू टू बराबर हम क्या रख दें, थ्री क्यू टू, यही तो कह रहा है प्रत्येक आवेश को जो है वो हम तीन गुना कर दें। यहाँ पे आप देखिए तीन गुना कर दिया जाए तो कण के, कण के, कणों के बीच बल होगा। तो ये हम कैसे निकालेंगे, ये हम कूलाम बल से ही निकालेंगे। वो क्या होता है, F बराबर K into Q one Q two upon R square, ठीक है। अब आर की जगह पे आपको आर बाई टू का होल स्क्वायर लिख देना है, क्यू वन की जगह पे यहाँ से आपको लिख देना है थ्री क्यू वन और क्यू टू की जगह पे आपको यहाँ से लिख देना है थ्री क्यू टू। तो हमारा सिंपल तरीके से क्या हो जाएगा, एफ इक्वल्स टू हो जाएगा हमारा K into three Q one into three Q two upon R by two का होल स्क्वायर, यानी कि आर स्क्वायर बाई फोर, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, ये थोड़ा ध्यान देने वाली बात है क्योंकि आप यहाँ पे अगर कंसंट्रेट नहीं होंगे तो आप आसानी से नहीं सीख पाएंगे। तीन तरीके क्या हो जाएगा, नौ, और ये चार ऊपर चला जाएगा, ठीक है, क्योंकि अपॉन के अपॉन में है तो चार ऊपर चला जाएगा और ऊपर नौ है हमारा, तो नौ चौक को कितना हो जाएगा, छत्तीस। तो एफ बराबर हम क्या लिख सकते हैं, छत्तीस into K Q one Q two upon R square, ठीक है। और K Q one Q two upon R square को हम सिंपल एफ भी लिखते हैं, तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, एफ इक्वल्स टू छत्तीस एफ, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, किसी एक को आप एफ डैश भी कर सकते हैं अगर आपको समझ में नहीं आता है, या फिर स्मॉल एफ भी कर सकते हैं, तो इस तरीके से आप पहचान पाएंगे। तो हमारा कितना हो जा रहा है, छत्तीस एफ आ रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर ऐसा करते हैं, अगर दोनों के, अ, अ, दोनों आवेशों के बीच की दूरी जो है वो आधी करते हैं और प्रत्येक कण पर तीन गुना आवेश कर देते हैं, तो उन कणों के बीच बल जो होगा वो हमारा छत्तीस गुना हो जाएगा, छत्तीस एफ हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। आपको कूलाम बल का प्रयोग करके बहुत सारे क्वेश्चन को सॉल्व करने हैं और ये चीज़ समझना है, ठीक है। जाते जाते एक बार कूलाम आवेश को भी, कूलाम बल का नियम को भी हम एक्सप्लेन कर देते हैं आपको, ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना हो। बहुत सारे स्टूडेंट जो है इसको लेकर परेशान होंगे, तो ये चीज़ आप थोड़ा सा समझिए, ठीक है। यहाँ पे अगर हमने मान लिया कि यहाँ पे दो आवेश हैं, ठीक है, दो बिंदु आवेश हैं और इनके बीच की दूरी जो है वो हमने आर मान लिया, और इन दोनों आवेशों में पहले आवेश को Q1 और दूसरे आवेश को Q2 मान लिया, तो इन दोनों पर जो बल लगेगा, इन दोनों आवेशों के कारण जो है जो बल लगेगा, पहले आवेश के कारण दूसरे आवेश पे या फिर दूसरे के कारण पहले आवेश पे, तो वो होगा F। और इन दोनों आवेशों के कारण लगने वाला बल जो है वो आवेशों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है, यानी कि F is directly proportional to Q one into Q two कह सकते हैं, और उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इनके बीच की दूरी का वर्ग, बीच की दूरी r है तो इसके वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती, जैसे कि आप यूनिवर्सली प्रोपोर्शनल का साइन देख रहे हैं तो ये होता है। तो अगर दोनों को कंबाइन करें तो हम क्या लिख सकते हैं, F is directly proportional to Q one Q two upon R square. अब जाहिर सी बात है कि प्रोपोर्शनलिटी हटाते हैं तो कोई कांस्टेंट लगता है, तो कांस्टेंट हम मान लेते हैं कि F बराबर K हमारा कोई कांस्टेंट है और Q one Q two upon R square, ठीक है। K बराबर हम एक और चीज़ मानते हैं one upon four pi epsilon zero, ठीक है। इसका मान होता है हमारा नौ गुणे दस पे पावर नौ। तो एक जगह हम ये भी लिख सकते हैं कि F बराबर नौ गुणे दस पे पावर नौ और Q one Q two upon R square. तो that is your Coulomb's law, यही आपका कुलाम का नियम है। तो I hope मैंने सारी चीज़ों को आपको बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और, और भी अधिक इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप किस टॉपिक पे वीडियोस देखना चाहते हैं। और अगर जो है वो आपने हमारी सभी वीडियोस नहीं देखी है प्रिपरेशन की तो एक बार चैनल ज़रूर चेकआउट कीजिए, क्योंकि प्रिपरेशन स्टार्ट हो चुकी है और हम प्रयास कर रहे हैं कि बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन को आपको बहुत ही आसान भाषा में समझाया जाए। इस वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचा दीजिएगा, क्योंकि आप सभी के सपोर्ट की अभी बहुत ज़रूरत है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।